भारत माता की भारत माता की धर्म अध्यात्म और करांति का नगरी गोरकपुर का देवतुल्य लोगन के हम प्रनाम करत माने परमहांस योगानन महायोगी गोरकनाज जी वंदनिया हनुमान प्रसाज पोद्दार जी और महाबलिदानी पंडित राम प्रसाज बिश्मल का इपावन धर्ती का कोटी कोटी नमान आप सब लोग जवने खाद कार खाना और एम्सक बहुत दिन से इंतिजार करत रही लैं आज उगड़ी आग इल्मा आप सबके बहुत बहुत बदाई मेरे साथ मंच पर उपस्तित उत्तर पदेश की राजपाल श्रिवति आनंदी बेन पटेल जी उत्तर प्रदेश के यसस्वी कर्म योगी मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाजी उत्तर प्रदेश के उपमुख्यमंत्री केश्व प्रसाद मौरिय डॉक्टर दिनेश शर्मा भारतिय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष श्री स्वतंत्र देव सींजी अपना दल की राष्ट्रिय द्यक्ष और मंत्री मंडल में हमारी साथी बहन अनुप्रिया पतेल जी निशाद पार्टी के द्यक्ष वाई संजय निशाद जी मंत्री मंडल में मेरे सयोगी स्रिपंकच चोदरी जी उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री जै प्रताप सी जी त्री सुर्य प्रताप साही जी त्रिदारासी चवान जी, स्वामी प्रसाद मोर्य जी, उपेंदर तिवारी जी, सतिष द्विवेदी जी, जैप्रकाश निशाद जी, राम चवान जी, आनन स्वरुप शुकला जी, संसद में मेरे साथीगाण, यूपी विदान चब और विदान परिशत के सदस्यगाण, और विशाल संख्या में, हमें आशिरवाद देने के लिए आये हुए, मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, जब मैं मंच पे आया, तो मैं सोच रहा था, ये भीड है, यहाँ नजर भी नहीं पहुंच रही, लेकिन जब उस तरब देखा, तो मैं हरान हो गया, इतनी बड़ी तादाद में लोग, और मुएनी मानता हूँ चाहिए, उनको दिखाई भी नहीं देता होगा, सुनाई भी नहीं देता होगा, इतने दूर दूर लोग, जंडे हिला रहे हैं, यह आपका प्यार, यह आपके आशिरवाद, हमें आपके लिए, दिन रात काम करने की प्रेरणा देते हैं, उर्जा देते हैं, ताकत देते हैं, पांच साल पहले, मेहां एमस और खात कार खाने का सिलान्यास करने आया था, आज इन दोनों का एक साथ लोग कारपन करने का सौभाग्य भी आपने मुझे ही दिया है, ICMR के Regional Medical Research Center को भी आज अपनी नई बिल्डिंग मिली है, मैं यूपी के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, गोरकपुर में फर्टिलाइजर प्रांट का शुरू होना, गोरकपुर में एम्ष का शुरू होना अनेक संदेश दे रहा है, जब डबल इंजिन की सरकार होती है, तो डबल तेजी से काम भी होता है, जब नेक नियत से काम होता है, तो आपदाएं भी अवरोद नहीं बन पाती, जब गरीब, शोशित, वंचित की चिंता करने वाली सरकार होती है, तो वो परिश्रम भी करती है, परिणाम भी लाकर के दिखाती है, गोरकपुर में आज हो रहा आयोजन, इस बात का भी सबूत है, कि नया भारत जब ठान लेता है, तो इसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है, साथियों, जब 2014 में, आपने मुझे सेवा का आउसर दिया था, तो उस समय देश में फर्टिलाइजर सेक्टार बहुत बूरी स्थिती में था, देश के कई बड़े-बड़े खाद कारखाने बरसों से बंद पड़े थे, और विदेशों से आयात लगातार बढ़ता जा रहा था, एक बड़ी दिक्कत ये भी थी, कि जो खाद उपलब्द थी, उसका इस्तेमाल चोरी छिपे, खेती के अलावा और भी कामों में गुप चुप चला जाता था, इसलिए देश भर में यूरिया की किल्लक तब सुर्खियों में रहा करती थी, किसानों को खाद के लिए लाठी गोली तक खानी पड़ती थी, ऐसी स्थिती से देश को निकालने के लिए ही, हम एक नए संग्किकल्प के साथ आगे बढ़े, हमने तीन सुत्रों पर एक साथ काम करना शुरू किया, एक, हमने यूरिया का गलत इस्तेमाल रोका, यूरिया की शत्व प्रतिशत निम कोटिंग की, दूसरा, हमने करोडों किसानों को सॉयल हेल्थ कार दिये, ताकि उन्हें पता चल सके कि उनके खेत को किस तरह की खात की जरूरत है, और तीसरा, हमने यूरिया के उत्वादन को बढ़ाने पर जोड दिया, बंद पड़े फर्टिलाजर प्रांट्स को फिर से खोलने पर हमने ताकट लगाई, इसी अभियान के तहत, गोरकपुर के इस फर्टिलाजर प्रांट्स समेच, देश के चार और बड़े खात कार खाने, हमने चुने, आज एक की शुरुवात हो गई है, बाकी भी अगले वर्षों में शुरू हो जाएंगे, साथियों, गोरकपुर फर्टिलाजर प्रांट को शुरू करवाने के लिए, एक और बगिरत कार ये हुआ है, जिस तरह से बगिरत जी गंगा जी को लेकर आये थे, वैसे ही, इस फर्टिलाजर प्रांट तक, इंदन पहुंचाने के लिए, उर्जा गंगा को लाया गया है, पी-एम उर्जा गंगा, गैस पाइपलाइन परियोजना के तहट, हल्दिया से जगदिश्पुर पाइपलाइन बिछाई गई है, इस पाइपलाइन की वज़े से, गोरकपूर फर्टिलाजर प्रांट तो शुरू हुआ ही है, पूर्वी भारत के दरजनों जिलों में, पाइप से सस्ती गैस भी मिलने लगी है, भाई और बैनों, फर्टिलाजर प्रांट के सिलाने आज के समय, मैंने कहा था, इस कारखाने के कारान गोरकपूर इस पूरे छेत्र में विकास की धूरी बन करके उबरेगा, आज मैं इसे सच होते देख रहा हूँ, ये खाद कारखाना, राज के अनेक किसानों को परियाप्त यूरिया तो देगा ही, इससे पुरवाणचल में रोजगार और स्वर रोजगार के हजारों नए अवसर तयार होंगे, अब यहाँ आर्थिक विकास की एक नई संभावना फिर से पैदा होगी, अनेक नए बिजने शुरू होंगे, खाद कारखाने से जुड़े सहायक उद्योगों के साथ ही, ट्रांस्पोर्टेशन और सर्विस सेक्टर को भी इससे बढ़ावा मिलेगा, साथियों गोरकपूर खाद कारखाने की बहुत बड़ी भूमी का देश को यूरिया के उत्पादन में आत्म निर्भर बनाने में भी होगी, देश के अलग-अलग हिस्सों में बन रहे पांच फर्टिलाइजर प्लांट शुरू होने के बार, साथ लाख टन अतिरिक्त यूरिया देश को मिलेगा, यानि भारत को हजारों करोड रुपिये विदेश नहीं भेजने होंगे, भारत का पैसा भारत में ही लगेगा, साथियों, खाद के मामले में आत्म निर्भरता क्यों जरूरी है, ये हमने कोरोना के इस संकटकाल में भी देखा है, कोरोना से दुनिया भरने लोगडाउन लगे, एक देश से दूसरे देश में आवाजा ही रुख गई, सप्लाई चेन तुड़ गई, इससे अंतराश्तिय स्तर पर खाद की किमतें बहुत जादा बढ़ गई, लेकिन किसानों के लिए समर्पित और सम्वेदन सील हमारी सरकार ने ये सुनिश्चित किया, कि दुनिया में पर्टिलाजर के दाम भले बढ़े, बहुत बढ़ गए, लेकिन वो बोज हम किसानों की तरफ नहीं जाने देंगे, किसानों को कम से काम पराज़ानी हो, इसकी हमने जिम्मेवारी लिए, आप हैरान हो जाएंगे सुनकर के भाईयों बैनों, इसी साल एनपी के फर्टिलाजर के लिए दुनिया में दाम बढ़ने के काराण, 43,000 करोर रुपिय से ज़्यादा सब्सीडी हमें किसानों के लिए बढ़ाना आवशक हुआ और हमने किया, यूरिया के लिए भी सब्सीडी में हमारी सरकार ने 33,000 करोर रुपियों की वृद्धी की, क्यों कि दुनिया में दाम बढ़े, उसका बोट हमारे किसानों पर न जाएं, अंतर राष्टिय बजार में जहां यूरिया 60-65 रुपिये प्रती किलो भीक रहा है, वहीं भारत में किसानों को यूरिया 10-12 गुना सस्ता देने का प्रयास है, भाई और बेनों, आज खाने के तेल को आयात करने के लिए भी भारत हर साल हजारों करोर रुपिये विदेश बेचता है, इस थिती को बदलने के लिए देश में ही परियाप तक खाज्य तेल के उत्पादन के लिए राष्ट्रियम मिशन शुरू किया गया है, पैट्रोल डीजल के लिए कच्चे तेल पर भी भारत हर वर्ष पांच साथ लाग करोर रुपिये खर्च करता है, इस आयात को भी हम इथेनोल और बायो फ्यूल पर बल देकर कम करने में जुटे हैं, पुर्वान चल का एक छेत्र तो गन्ना किसानों का गड़ है, इथेनोल गन्ना किसानों के लिए चीनी के अतिरिक कमाई का एक बहुत बहतर साधन बन रहा है, उत्तर पदेश में ही बायो फ्यूल बनाने के लिए अनेक फैक्टरियों पर काम चल रहा है, हमारी सरकार आने से पहले यूपी से सिर्फ बीस करोड लीटर इथेनोल तेल कमपनियों को भेजा जाता था, आज करीब करीब सो करोड लीटर इथेनोल अकेले उत्तर पदेश के किसान बारत की तेल कमपनियों को भेज रहे हैं, पहले खाड़ी का तेल आता था, अब जाड़ी का भी तेल आने लगा है, मैं आज योगी जी सरकार के इस बात के लिए सराना करूँगा, कि उन्होंने गन्ना किसानों के लिए बीते सालों में अभुत्पुर्वक काम किया है, गन्ना किसानों के लिए लाबकारी मुल्य हाल में साड़े तिन सो रुपिय तक बढ़ाया है, पहले की दो सरकारों दस साल में जितना भुगतान गन्ना किसानों को किया था, लगबग उतना योगी जी की सरकार ने अपने साड़े चार साल में किया है, भाई और भेनों, सही विकास वही होता है जिसका लाब सब तक पहुँचे, जो विकास संतुलित हो, जो सब के लिए हितकारी हो, और ये बात वही समझ सकता है, जो संवेदन सील हो, जिसे गरीबों की चिन्ता हो, लंबे समय से गोरकपुर सहीत, ये बहुत बड़ा शेत्र, सिर्फ एक मेडिकल कॉलेज के बरो से चल रहा, यहां के गरीब और मद्यम बरगिये परिवार को, इलाज के लिए बनारस या लखनव जाना पड़ता है, पांच साल पहले तक, दिमागी बुखार की इस ठेत्र में क्या स्थिती थी, ये मुझसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं, यहां मेडिकल कॉलेज में भी जो रिशर्ट सेंटर चलता था, उसकी अपनी बिल्लिंग तक नहीं थी, भाई और बहनों, आपने जब हमें सेवा का आउसद दिया, तो यहां एम्स में भी, आपने देखा इतना बड़ा एम्स बन गया, इतना ही नहीं, रिशर्ट सेंटर की अपनी बिल्लिंग भी तयार है, जब मैं एम्स का सिलान्याज करने आया था, तब भी मैंने कहा था, कि हम दिमागी बुखार से, इस खेत्र को राहत दिलाने के लिए, पूरी महनत करेंगे, हमने दिमागी बुखार फ़लाने की वज़व को, दूर करने का पर भी काम किया, और इसके उपचार भी, आज, वो महनत जमीन पर दिख रही है, आज, गोरकपूर और बस्ती डिविजन के साथ जीलों में, दिमागी बुखार के मामले लगबक, 90 प्रतिशत तक कम हो चुके हैं, जो बच्चे बिमार होते भी है, उनमें से जादा से जादा का जीवन, बच्चा पाने में हमें सफलता मिल रही है, योगी सरकार ने इस खेत्र में जो काम किया है, उसकी चर्चा अब अंतर राष्ट्य स्तर पर भी हो रही है, अब इनसे फ्लाइटीस से मुक्ति के अभ्यान को और मजबुती मिलेगी, इसे दूसरी संकरामक बिमारियां महामारियों के बीच, उसके बचाओं में भी यूपी को बहुत मदद मिलेगी, बाई और बहनों, किसी भी देश को आगे बढ़ने के लिए बहुत आवशक है कि उसकी स्वास्त सेवाएं सस्ती हो, सर्वसुलब हो, सबकी पहुँचबें हो, वरना मैंने भी इलाज के लोगों को एक सहर से दूसरे सहर तक चक्कर लगाते, अपनी जमीन गिर्वी रखते, दूसरों से पैसेों के उधारी लेते हमने भी बहुत देखा है। मैं देश के हर गरीब, दलीत, पीडीत, शोशित, बंचीत, चाहे वो किसी भी वर्ग का हो, किसी भी खेतर में रहता हो, इस तीती से बहार निकालने के लिए जी जान से जुटा हूँ। पहले सोचा जाता था कि एम्स जैसे बड़े मेडिकल सांसान बड़े सहरों के लिए होते हैं। जबकि हमारी सरकार अच्छे से अच्छे इलाज को, बड़े से बड़े अस्पताल को देश के दूर सुदूर छेतरों तक ले जा रही है। आप कल्पना कर सकते हैं। आजादी के बात से इस सदी की शुरुवात तक देश में सिरफ एक एम्स था एक। अटल जी ने छे और एम्स फिकृत किये थे अपने कालखन में। बीते साथ बरसों में सोला नए एंस बनाने पर देश भर में काम चल रहा है। हमारा लक्स ये है कि देश के हर जीले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज जरूर हो। मुझे खुसी है कि यहाँ यूपी में भी अनेक जीलों में मेडिकल कॉलेज का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। और अभी योगी जी पूरा वर्ण कर रहे थे कहां मेडिकल कॉलेज का काम हुआ है। हाल में ही यूपी के नव मेडिकल कॉलेज का एक साथ लोकारपन करने का आउसर आपने मुझे भी दिया था। स्वास्त को दी जा रही सर्वोच्च प्रांस्विक्ता का ही नतीजा है कि यूपी लगबग 17 करोड टीके के पढ़ाव पर पहुँच रहा है। भाईयों और बहनों हमारे लिए 130 करोड चाथिक देश्वास्चों का स्वास्त सुविदा और संभुद्धि सर्वोपरी है। विशेश रुप से हमारी माताओं बहनों बेट्यों की सुविदा और स्वास्त जिस पर बहुती कम द्यान दिया गया। बीते सालों में पक्के घर, सौचाले, जिसको आप लोग इज़दगर कहते हैं, बिजली, गैस, पानी, पोशन, टिका करन, ऐसी अनेक सुविदाएं जो गरीब बहनों को मिली हैं, उसके परणाम अब दिख रहे हैं। हाल में जो फैमिली हेल्ट सर्वे आया है, वो भी कई सकारत में संकेत देता है। देश में पहली बार महिलाओं की संख्या पुरूसों से अधिक हुई है। इसमें बहतर स्वास्विदाओं की भी बड़ी भुमी का है। बीते पांच-छे सालों में महिलाओं का जमीन और घर पर माली का नाहक बड़ा है। और इसमें उत्तरपदेश टॉप के राज्यों में है। इसी प्रकार बैंक खाते और मोबाइल फोन के उप्योग में भी महिलाओं की संख्या में अभूत पुर्व वृद्धी दर्ज की गई है। साथियों आज आपसे बात करते हुए मुझे पहले की सरकारों का दोहरा रविया जनता से उनकी बेरुख्वी भी बार बार याद आ रही है। मैं इसका जिक्र भी आपसे जरूर करना चाहता हूँ। सब जानते थे कि गोरकपूर का फर्टिलाइजर प्लांट इस पूरे छेत्र के किसानों के लिए यहां रोजगार के लिए कितना जरूरी था। लेकिन पहले की सरकारों ने इसे शुरू करवाने में कोई दिल्चस्पी नहीं दिखाई। सब जानते थे कि गोरकपूर में एम्स की मांग बर्सों से हो रही थी। लेकिन 2017 से पहले जो सरकार चला रहे थे उन्होंने एम्स के लिए जमीन देने में हर तरह के बहने बाने बताए। मुझे आगे जब बात आर्या पार की हो गई तब बहुत बेमन से बहुत मजबूरी में पहले की सरकार द्वारा गोरकपूर एम्स के लिए जमीन आवंटित की गई थी। ताथ क्यों आज का ये कारक्राम उन लोगों को भी करारा जवाब दे रहा है जिने टाइमिंग पर सवाल उठाने का बहुत शौक है जब ऐसे प्रोजेक्ट पुरे होते हैं तो उनके पीछे बर्सों की मेहनत होती हैं दिन रात का परिश्रम होता है ये लोग कभी इस बात को नहीं समझेंगे कि कोरोना के इस संकट काल में भी डबल इंजीन की सरकार विकास में जूटी रही उसने काम रुकने नहीं दिया मेरे प्यारे भाईयों भाईयों लोहिया जी जैप्रकाद नाराएंट जी के आदर्सों को इन महापुर्शों के अनुशादन को ये लोग कभ से छोड़ चुके हैं आज पूरा यूपी भली बाती जानता है कि लाल तोपी वालों को लाल बत्ती से मतलब रहा है उनको आपके दुख तकलिप से कोई लेना देना नहीं है ये लाल तोपी वालों को सत्ता चाहिए गोटालों के लिए अपनी तीजोरी भरने के लिए अवैद कप्चों के लिए माफियाओं को खुली छूड़ देने के लिए लाल तोपी वालों को सरकार बनानी है आतंकवादियों पर महरबानी दिखाने के लिए आतंकियों को जैल से छुड़ाने के लिए और इसलिए याद रखिये लाल तोपी वाले यूपी के लिए रेड एलर्ट है रेड एलर्ट यानि खत्रे की गंटी है साथियों यूपी का गंणा किसान नहीं भूल सकता है कि योगी जी के पहले की जो सरकार थी उसने कैसे गंणा किसानों को पैसे के भुक्तान में रुला दिया था किस्तों में जो पैसा मिलता था उसमें भी महिनों का अंतर होता था उत्तर पदेश में चीनी मिलों को लेकर कैसे कैसे खेल होते थे क्या क्या गोटाले किये जाते थे इससे पुर्वाँचल और पूरे यूपी के लोग अच्छी तरह परिचीत है साथियों हमारी डबल इंजिन की सरकार आपकी सेवा करने में जुटी है आपका जीवन आसान बनाने में जुटी है भाव्यों भावनों आपको विरासत में जो मुसीबते मिली है हम नहीं चाहते हैं कि आपको ऐसी मुसीबते विरासत में आपके संतानों को देने की नौबत आए हम ये बडलाव लाना चाहते हैं पहले की सरकारों के वो दिन भी देशने देखे हैं जबनाज होते हुए भी गरीबों को नहीं मिलता था आज हमारी सरकार ने सरकारी गोदाम गरीबों के लिए खोल दिये हैं और योगी जी पूरी ताकत से हर घर अन्न पहुंचाने में जुटे हुए हैं इसका लाप यूपी के लगबग 15 करोड लोगों को हो रहा है हाली में पी-एम गरीब कल्यान अन्न योजना को होली से आगे तक के लिए बढ़ा दिया गया है साथियों पहले बिजली सप्लाई के मामले में यूपी के गुजिले बी आईपी थे बी आईपी योगी जी ने यूपी के हर जिले को आज वी आईपी बना कर बिजली पहुँचाने का काम किया है आज योगी जी के सरकार में हर गाओं को बराबर और भरपूर बिजली मिल रही है पहले की सरकारों ने अपरादियों को सवरक्षन दे कर यूपी का नाम बदनाम कर दिया था आज माफिया जेल में है और निवेशक दिल खोल कर यूपी में निवेश कर रहे हैं यही यही डबल इंजिन का डबल विकास है इसलिए डबल इंजिन की सरकार पर यूपी को भी सवास है आपका ये आशिरवात हमें मिलता रहेगा इसी अपेक्षा के साथ एक बार फिर से आप सब को बहुत बहुत बदाई मेरे साथ जोर से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद